इस विडियो में दी हुई जंकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस विडियो में किसी भी दवाई का प्रजार नहीं करते। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं दोक्सोवेंट टेबलेट के बारे में। दोक्सोवेंट टेबलेट का उप्योग अस्थमा और COPD यानी फेफरों का विकार के उपचार और रोक्थाम के लिए किया जाता है। ये वायुमार्ग की मानस्पेशियों को आराम देने में मदद करता है, जिससे श्वास नलिका चौड़ी हो जाती हैं और सांस लेना आसान हो जाता है। दोक्सोवेंट टेबलेट आपके फेफरों में वायु नलिकाओं को खुला रखने में मदद करता है। यहें नेवे की मानस्पेशियों को आराम देता है। इससे हवा अंदर लेना और बाहर निकालना आसान हो जाता है। इससे आपको छाती में जकडन, सांस फूलना, घर घराहत और खांसी जैसे लक्षनों से राहत मिलेगी और आपको अपने रोजमर्रा के कामों को आसानी से करने में मदद मिलेगी। ये दवा सुरक्षित और प्रभावी है। आमतोर पर कुछ मिंटों के भीतर काम करना शुरू करता है और इसका प्रभाव कई घंटों तक रहता है। जब तक आपके डॉक्टर नहीं कहते, तब तक इसका इस्तिमाल बंद न करें। दोक्सोवें टेबलेट को शाम के समय भूजन के साथ लिया जा सकता है। इसे अपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित सटीक खुराक और अवदी में लें। ये वायुमार्ग की मानस्पेशियों को आराम देकर और चोड़ा करके काम करता है। इससे सांस लेना आसान हो जाता है। डॉक्टर की सलाह की जरूरत नहीं पड़ती और जैसे ही आपका शरीर दवा के हिसाब से धाल जाता है। ये अपने आप गायब हो जाते हैं। अगर ये बने रहते हैं या आप इनसे परेशान हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। तो दोस्तों ये थी डॉक्सोवेंट टाबलेट के बारे में जानकारी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर टोस्तों ये डdesब और एक ढ़ियो कोने बने ड जानकारी सो नब।